तो चलिए फिर से स्वागत है स्मार्ट क्लास के यूट्यूब चैनल पर देखिए आज का जो टॉपिक है यह बात करने वाले हम लोग चानक की के बारे में देखें मौरिवन्स का स्थापना से लेकर मौरिवन्स के अंतक के पूरे सहिनयोग में चानक की का बहुत बड़ा रोल रहा है चानक की का जीवनी आज हम लोग जानाएगे कि कैसे चानक की ने पूरे मौरिव समराज्य को एक समय के लिए तीन पीडियों तक एक ताकतवर राज्य बना आ के र глаза और एक ताकतवर सम्राज्य के तहत उन्हों ने अच्छे अच्छे राजाओं के छक्य छोड़ा दिय थे इनीचे ताकत पर Keyूल के शेलूकस निकेटर जैसे माहन सनिकों को हराया गिया जो बहुत ही ताकतवर था तो चलिए पहले सुरू करते हैं हम लोग चानक की की पूरे हिस्ट्री के बारे में कि किस तरह इनका जन्म हुआ और किस तरह चानक की निती से चंदगुप्त मौर्य ने अपने सासन प्रनाली को बढ़ाया था देखिए चानक की जो है इनका जन्म जो है ये एक तरह से आप बोच सकते हैं कि इनका जन्म तकसिला में हुआ और तकसिला में जन्म होने के साथ साथ ही ये बचपन से ही अपने बुद्धिमता और सांती के लिए बहुत ही जादा परसिद्ध थे आप ऐसा इसमें वो सकते हैं कि चानकी का जन्व गरीब ब्राहमन घर में हुआ था, इनके पिता का नाम चड़क था और इनकी मा का नाम चनकेश्वरी था और इसी कारण चानकी की जो जितनी भी नितियां है वो अधिकतर नियाई के लिए ही देखी जाती है इन्होंने भविष्य में जब बड़े हुए तो बहुत कुछ ऐसा काम किया जिससे इनकी राजनेतिक गतिविधियां जो थी काफी तेज हो गई थी लेकिन कही जगों पर खास करके बौद साहिते और जैन साहिते में कई ऐसी कथाई हैं जहां चानकी के साथ हुए गलत रवय और कई तरह के अन्याय का जिकर किया गया है जिसमें से एक घटना आता है उनके पिता की मृत्यू का चानकी के पिता की मृत्यू क्या अगर हम लोग बारे में जाने तो इसके लिए हमें थोड़ा इतिहास के पन्नों में जाकना होगा तो आपको इसमें मिले गए कि जब चानकी के पिता अर्था चनक जी जो एक गरीब ब्रहामन थे किन्तु उस समय जब वहाँ पर हर्यक वन्स का सासन था या आप वो सकते हैं जब मगद में बिंबसार जैसे सासको का दबदमा था जो बहुत अधिक क्रूर था जो अपने सेनाओं पर और अपने जितने भी जनता थे उन पर अधिक टेक्स लगाता था उन पर अधिक कर लगा करके उनका दोहन करता था और 99 करोड से भी जादा हंडार किया था और इस तरह वो लगातार क्या करता था कि अपने लोगों पर अपने जनता पर अपने जो करता धरता है उन पर अधिक टेक्स लगा कर उन्हें लूट रहा था और उन्हें लूटने के कारण एक तरह से बिंबसार जो था वो देश विरोधी हो चुका था दे परियास कर चुके थे जिसमें अंतिम परियास उन्होंने किया चड़क के एक मित्र थे जो बिम्बसार की राजमहल में एक पंडित थे और उन्होंने मिल करके एक सडियंद्र किया जिसके तहत वो बिमशार के मुर्थिव करना चाहते थे , बिमत्र को मלא चाहते थे , लेकिन राजमहल में उनके कई गुप्टचवर थे जिसने चणक सिधा बिमशार को बता दिया और बिमशार को विरुदृज करकर बारद्सफ़ करtooر धिय सुनाई और इसलिए बिमसार का सरीर से धड़ को अलग कर दिया गिया उसके सिर को काट करके बिच्वराहे पे लटका दिया गया यह सभी घटनाएं उसका पुत्र जो मात्र सिमसार से अपने पिता के मौत का बदला नहीं लूँगा तब तक मैं आज जीवन पकेवे भोजन का सेवन नहीं करूँगा और ना ही मैं अपने सखायों यानि कि अपने बाल को कभी मुंदन करवाऊंगा और इस प्रन ने उसे बदल दिया यह प्रन इतना बड़ा प्रन था क कि इसी प्रन ने चंदगुप्त मौरी जैसे राजा को जन्व दिया वह निकल चुके थे अपने राज सिंहासन को छोड़ करके अपने जितने भी घर बार थे उसको छोड़ करके वह निकल चुको थे जंगल की और और वह तकसिला में जाके वापस फिर से बस गए वहां पर वह लगातार अपने पिता के बदले के लिए एक नया यूवक खोज रहा था ऐक नया यूवराज खोज रहे थे जोर उनके पिता का बदला ले सकता था और उसी के तहत जब एक दिन ऐसा आया कि वो अपने घर से वो तकसिला विस्विद्याले की ओर जा रहे थे जिसके बीच में एक जंगल पड़ता था जब वो जंगल में घुशते हैं तो देखते हैं कि कुछ भील पुत्र जो है वो वहाँ पर खेल रहे हैं ये खेल था राजा और प्रजा का उसमें से देखते हैं कि एक लड़का जो है वो राजा बना हुआ है और जिसका उम्र मुश्किल से 18 से 16 साल का है और वो राजा बन करके जितने भी उसके दोस्त हैं जो प्रजाक का रोल या प्रजाक का बोच सकते हैं कि रूप में वहाँ पर खेल रहे थें उन्हें ये आदेश देते हैं कि तुम्हें हमारा सम्मान करना होगा और तुम्हारे सम्मान से ही हम आगे बढ़ेंगे और तुम्ह मारने के कोशिश करता है उस पर आक्रमन करने का प्रियास करता है तब वो छोटा सा बच्चा वो बालक जो वहां पर राजा की भूमिका में था वो वहीं चानकी को बचाने के लिए अपने तलवार के साथ अपने भालक के साथ खड़ा हो जाता है बाकी जितने भी बच्चे से मुझे बचाने के लिए तुम क्यों नहीं भागे उस बच्चे का जवाब सुन करके चानकी का जो दिमाग था वो पूरी तरह सुन हो जाता है वो बच्चा बोलता है कि मैं अभी एक खेल खेल रहा था जिसमें मैं राजा की भूमिका में था और मेरा करतव यह है कि मैं अपनी प्रजा की सुरक्षा करूँ और उस खेल में आप भी सामिल हो गए था यहां खड़े हो करके वो बच्चा एक भिल पूत्र था बहुत साहिते जैन साहिते और कई साहितों में ये कहा गया है कि वो छत्री है लेकिन ब्राहमन साहित में उन्हें एक सुद्र जाती का माना गया है और उस बच्चे ने इससे जब नाम पूछा गिया जब चानकी ने उससे उसका नाम पूछा तो उनका नाम बताया गिया कि मेरा नाम चंदगुप्त मौरी है इस नाम को सुन करके उसने उस बच्चे को एक कलपना दी कि क्या बेटी अगर तुम्हें सही में राजा बनाया जाए क्या तुम चाहते हो कि तुम राजा बनो और जब उसने अच्छा से उससे पूछा तो उसने बताया कि किस तरह एक बार चंदगुप्त मौरी की मां को जलिल किया गया था विमसार के दर्बार में तब चानकी अपने मन के बातों को नहीं रुक पाएं और उन्होंने भी उसे बताया कि किस तरह उसके पिता को मारा गिया किस तरह बिमसार ने उसके पिता के सरीर से उसके धड़ को अलग कर दिया था और उसके पिता को बेज़्जत किया था पूरे रहमन समाज में पूरे जाती में पूरे सहर में दोनों का जो रूट था दोनों का जो एक मार्ग था एक ही था दोनों का मंजी लेखी था तब चानक और उसकी बहुत बड़ी सेना को हरापाओगे कुछ समय बाद लगभग पांच वर्सों तक विमसार के विरुद में चानकी ने एक नया युवक तयार किया जो चंदगुप्त मौरे था उसे हर परकार के सास्त्र संगीत और जितने भी अस्त्र सस्त्र सभी की जानकारियां दी और निपून कर दिया जब वो पुरी तरह तयार हो गया वो बच्चा लड़ने के लिए काबिल हो गया और उसे हर विद्या सिखा दी गई तो चानकी ने उसे बोला कि जाओ और तुम अ उत्पिलन से मुक्त होना उन्हें एकठा करो और फिर तुम मेरे पास आओ मैं तुम्हें उस तरह की नीती सिखाऊंगा कि जिससे तुम विमसार को हरा पाओगे और होता भी कुछ ऐसा है कुछ समय पर साथ जब बहुत बड़ी संख्या के मात्रा में एक यूवक अपने साथ बहुत सारी सेना लाता है और वो सासक के पर्तिद्योंदियों को हराने के लिए विमसार को हराने के लिए चानकी के पास नत्मस्तक हो जाता है और बोलता है कि मुझे वो रास्ता दिखाई है जिससे मैं विमसार को हराऊंगा जिसके बाद चानक के अर्थात विस्नु नहीं चानकी को कई बार कोटली भी कहा जाता है इस तरह से चानकी नीती के तहट चल करके विंबसार को हराय गया था और चंदगुप्त मौरी ने मौरी वंस की स्थापना की तो आज हम लोगों ने जाना कि किस तरह चानकी ने अपने जीवन में तीन राजाओं की पिढ़ी को साहा था मतलब इस मौरी समराज को तीन राजा के सासक तंतर में चानकी नहीं जिया था तो चंदगुप्त मौरी बिंदु सार और असोक इन तीनों के राज सासन को सीधा रूप से परधान मंत्री के रूप में चलाने वाला ही चानकी था और चानकी ने इसी के तहत एक अर् आत्रम भारत माते की जरी